हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वैल्थ पर दोस्तों दमकती हुई तच्छा के लिए अपने चेहरे पर ब्लश लगाना या फिर फाउंडेशन लगाना ही काफी नहीं है अगर आप चाहते हैं कि आपकी तच्छा हमेशे दमकती हुई दिखाई दे तो आपको कुछ और चीजों को ध्यान में रखने की जरूरत है जैसे कि आप जिस भी फाउंडेशन का अप्लिकेशन अपने चेहरे पर कर रही हैं वो आपकी स्किन टोन से मेल खाता हुआ होना चाहिए अगर आप बहुत ज्यादा गोरी हैं तो आप light shade का प्रियोग करिए अगर आप थोड़ी सी dusky हैं तो आप dark shade का प्रियोग करिए इसी के साथ साथ अपने foundation के हिसाब से ही आप अपने चेहरे पर blush भी लगाईए अगर आप बहुत गोरी हैं तो pinkish या फिर peach blush आप अपने चेहरे पर लगा सकती हैं लेकिन बहुत ही ज्यादा light क्योंकि अगर आप ज्यादा dark blush लगा लेंगी तो उसके वज़े से आपके गाल को ज्यादा ही highlight हो जाएंगी लेकिन अगर आप थोड़ी सी dusky हैं तो आप dark color, coffee या फिर brown color के blush को अपने चेहरे पर लगा सकती हैं इसी के साथ साथ चेहरे को अच्छे तरीके से नमी पहुचाने के लिए मॉस्टिराइज का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है हमेशा अपने आपको मॉस्टिराइजेशन देती रहें और नहाने के बाद अपनी बॉड़ी पर और चेहरे पर मॉस्टिराइजर जरूर लगाएं जब भी घर से बाहर निकले तो sunscreen का प्रयोग करें अपने होटों को सुंदर बनाने के लिए और नमी देने के लिए लिप्स्टिक के बज़ाई लिप बांप का इस्तेमाल करें क्यूंकि कई बार लिप्स्टिक लगाने की वज़े से हमारे होट काफी ज्यादा unhydrate हो घाते है और हमारे होटो में रूखापन भी आ जाता है सो दोस्तों ये है कुछ आसान से तरीके अपनी तुचा को हमेशा सुन्दर दिखाने के इन्हें ट्राइज जरूर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ